नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar में पूरी सख्ती से शराबबंदी कानून लागू है और ऐसे में bihar सरकार की तरफ से लगातार ये कवायद जारी है कि bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी को सफल बनाया जाए। जहां एक तरफ bihar के कोने-कोने में छापेमारी के सिलसिले सिलसिले से लेकर शराब तस्करों की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है और बीते तीन दिनों में नालंदा में कुल तेरह लोगों की जहरीली शराब से हुई मौत के बाद bihar सरकार के साथ साथ bihar प्रशासन ने अपनी कमर कस ली है। साथ ही साथ और सख्ती भी bihar में लागू कराई जा रही है, जिसके बाद bihar प्रशासन ने अपना शिकंजा आम और खास लोगों पर कसना शुरू कर दिया है। अब ऐसे में एक ताज़ा मामला सुपौल से निकल कर आया है, जहां पर पंजाब नेशनल बैंक के एक बैंक कर्मी शराब का जाम छलकाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में क्या है ये पूरा मामला, आइए जानते हैं। bihar में लाख सख्ती किए जाने के बावजूद भी लोग शराबबंदी कानून का लगातार उल्लंघन कर रहे हैं। ताज़ा मामला सुपौल से जुड़ा है, जहां पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी में शराब की पार्टी हो रही थी। पीएनबी के पीपरा खुर्द ब्रांच में हुई इस पार्टी के दौरान ही पुलिस का छापा बड़ी पड़ा, जिसमें मैनेजर सहित अन्य तीन स्टाफ को पुलिस ने शराब पीते हुए गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार होने वाले लोगों में पीएनबी के मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर, क्लर्क और रिलेशनशिप मैनेजर शामिल है। इन लोगों की बैंक परिसर के अंदर ही शराब पार्टी चल रही थी, जिसमें गुप्त सूचना पर सदर पुलिस ने खलल डाल दिया और विदेशी शराब की एक बोतल के साथ सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार करने के बाद सभी की सदर थाने में ब्रेथ एनालाइजर से जांच की गई, जिसमें सभी के शराब पीने की पुष्टि हुई है। पुलिस ने मौके से दो खाली बोतल, एक पानी की बोतल और चार मोबाइल भी जब्त किया है। सभी बैंक कर्मी बैंक अवधि समाप्त होने के बाद जाम छलका रहे थे। इसी बीच किसी ने पुलिस को सूचना दे दी। गौरतलब है कि पुलिस जब बैंक के अंदर पहुंची तो सभी लोग शराब पी रहे थे। इस घटना को लेकर आसपास रहने वाले लोगों का कहना है कि यहां शाखा का काम खत्म होने के बाद रोजाना जाम छलकता है। पुलिस की माने तो एक घंटे पहले से ही शराब की पार्टी चल रही थी। इधर कर्मियों के पकड़े जाने से बैंक का कामकाज प्रभावित होने की संभावना है। दरअसल जिले में शराबबंदी के बावजूद कई लोग रोजाना जाम छलका रहे हैं। नेपाल और झारखंड सहित हरियाणा निर्मित शराब यहां महंगे दामों पर आसानी से उपलब्ध है, जिसकी वजह से शराब के शौकीन रोजाना जाम छलका रहे हैं। जहां bihar प्रशासन लगातार इस कवायद में जुटी है कि bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी लागू कराई जाए, इसको लेकर आम से लेकर खास लोगों पर प्रशासन और सरकार की तरफ से शिकंजा कसा जा रहा है। तो वहीं अब सुपौल के बैंक के साहब भी जाम छलकाते हुए पकड़े गए। ऐसे में गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने बैंक में छापा मारा और वहां से इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की तरफ से आगे की कार्रवाई लगातार जारी है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।